दोस्तों welcome back my channel latest news. तो latest news में आप सभी का स्वागत है। तो गाइस जितने भी छात्रों ने UP scholarship 21-22 के लिए फॉर्म अप्लाई किया था, तो फाइनली आज की डेट में उन सभी छात्रों के लिए बहुत बड़ी अपडेट एंड गाइस बहुत बड़ी खुशखबरी सामने आ रही है। तो फाइनली आज के डेट में इतने बजे तक आप छात्रों का, मतलब जिन छात्रों का स्टेटस वेरीफाई नहीं हुआ था, तो फाइनली आज की डेट में वेरीफाई हो जाएगा। एंड किन छात्रों का होगा मैं आपको सब कुछ इस वीडियो में details and completely live proof बताने वाला हूँ। एंड गाइस वेरीफाई वालों की scholarship इतने तारीख तक आ जाएगी। तो सब कुछ आपको इस वीडियो में details and completely live proof बताया जाएगा। तो प्लीज़ आप वीडियो को स्किप करके मत देखना, हर एक पार्ट आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए अपना देरी के स्टार्ट करते हैं। तो गाइस यहाँ पे आप देख पाएंगे ना, यहाँ पे आपको स्क्रीन पे साफ साफ दिख रहा है कि विद्यार्थियों की शुल्क भरपाई नहीं होने पर संस्थान भी होंगे जवाबदेह। तो मतलब कि गाइस जो भी आपकी scholarship का जो भी आपका इशू शो कर रहा है उसका सबसे बड़ा रीजन आपके कॉलेज वाले हैं। तो आपको मैं कई बार मैंने आपको बताया भी है कि डी डब्ल्यू डी डब्ल्यू वाले साफ साफ बोल रहे हैं कि आप सब आपके जितने भी दस्तावेज हैं आपको आपके कॉलेज में जमा करना होगा और कॉलेज वाले डी डब्ल्यू के यहाँ फॉरवर्ड करेंगे, वहाँ से आपका स्टेटस वेरीफाई होगा। तो भाई जब आज के डेट में मैं डी डब्ल्यू ऑफिस भी गया था, वहाँ से मैंने जब पता लगाया ना, तो बाकी के छात्र जितने भी थे वो सारे छात्र बोल, सारे डी डब्ल्यू वाले जितने भी थे ना, वो बोल रहे थे कि आपका स्टेटस स्टेटस बहत्तर घंटों के अंदर वेरीफाई हो जाएगा, बट उन छात्रों का ही होगा जिन छात्रों का उनके कॉलेज से फॉरवर्ड किया गया है वेरीफाई के लिए, उनका ही होगा, ना कि सबका होगा। एंड गाइस कल मैंने आपको बताया भी था कि यहाँ पे जो भी छात्रों का स्टेटस वेरीफाई हो रहा है, इसका कोई यहाँ पे रीजंस नहीं है। यहाँ पे मैं आपको दिखा दूँ, यहाँ पे कमेंट में मैं आपको दिखा दूँ ताकि आप सब सही से जान पाएँ। तो गाइस यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कल कल के वीडियो में कुछ बच्चों ने यहाँ पे कमेंट किया था, यहाँ पे उन्होंने साफ साफ बताया था कि उनका स्टेटस वेरीफाई हो गया है। तो फाइनली जब उनका स्टेटस वेरीफाई हुआ है तो यहाँ पे आप देख पाएंगे यहाँ पे क्या बोल रहे हैं बच्चे, पहले मैं आपको कमेंट पढ़ के बता दूं ताकि आप सब सही से जान पाएँ। तो गाइस यहाँ पे क्या है, सर मेरा हो गया है वेरीफाई तीन तीन दो हज़ार बाईस को। तो गाइस मैं आपको बता दूँ ना कि उन उन छात्रों का स्टेटस वेरीफाई हो रहा है जिन छात्रों ने अपना scholarship के लिए करेक्शन के लिए अपने कॉलेज में दस्तावेज जमा किए हैं और कॉलेज वाले उनका डी डब्ल्यू के यहाँ फॉरवर्ड किए हैं, तो उनका वेरीफाई हो रहा है। और जितने भी छात्रों का डी डब्ल्यू के यहाँ फॉरवर्ड किया जा रहा है उनका बहत्तर घंटों के अंदर उनका वेरीफाई कर दिया जा रहा है। अगर आपको देखना है तो आज मैं आपको शाम वाले वीडियो में आपको लाइव वीडियो में दिखा दूंगा, लाइव प्रूफ वीडियो में दिखा दूंगा ताकि आप सब सही से जान पाएँ। अब गाइस यहाँ पे आप स्क्रीन पे पढ़ सकते हैं ना, यहाँ पे देखिए आपको सब कुछ यहाँ पर मिल जाएगा। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आप देख पाएंगे, यहाँ पे आपको साफ साफ बताया जा रहा है कि छात्रवृत्ति और शुल्क भरपाई से विद्यार्थियों के वंचित रहने से विद्यार्थी विद्यालयों के संस्थानों की जवाबदेही भी तय होगी। प्रवेश परीक्षा पल और डाटा फॉरवर्ड करने में देरी के लिए भी जिम्मेदार माने जाएंगे। इन मामले में दोषी मिले विवि और संस्थानों के खिलाफ कार्रवाई के साथ विद्यार्थियों को हुए नुकसान की भरपाई भी उनसे ही की जाएगी। मतलब कि गाइस जो भी आपका scholarship का फंड नहीं आ पाएगा उसका पूरा रीजन है आपके कॉलेज वाले। तो यहाँ पे बहुत से बच्चे क्या कर रहे हैं कि बच्चे भी स्कूल में जमा नहीं कर रहे हैं और बहुत से बच्चे बोल रहे हैं कि सर मैं जमा कर रहा हूँ तो स्कूल स्कूल वाले ले नहीं रहे हैं। तो अब आप सब समाधान रहिएगा, अगर आपका scholarship नहीं होगा तो उसका सबसे बड़ा रीजन होगा कॉलेज वाले, कि कॉलेज वाले ही ऐसा कर रहे हैं, जैसा कि यहाँ पे डी डब्ल्यू वाले साफ साफ बता रहे हैं। तो यहाँ प्रवेश परीक्षा पर वो डाटा फॉरवर्ड करने से देरी लिए सॉरी देरी के लिए होंगे जिम्मेदार। तो गाइस मैं आपको चीज़ कंप्लीटली बता दूँ ना कि आप जितने भी छात्रों का वेरीफाई हो गया है उनकी scholarship 25 मार्च तक सबकी आ जाएगी। डी डब्ल्यू वाले साफ साफ बोल रहे हैं कि 25 मार्च तक सबकी scholarship आ जाएगी जितने भी छात्रों का वेरीफाई है। और जितने भी छात्रों का वेरीफाई नहीं है उनको ये काम करना होगा, आपके कॉलेज में आपको दस्तावेज जमा करना होगा, वहाँ से आपके डी डब्ल्यू के यहाँ फॉरवर्ड किया जाएगा, तो डेफिनेटली आपको scholarship का लाभ दिया जाएगा। तो गाइस आप इतना काम कर ले, अगर आपका वेरीफाई नहीं हो रहा हो रहा है, आप कहीं पे नहीं जा पा रहे हैं, आपके कॉलेज वाले आपको सॉल्यूशन नहीं दे रहे हैं, तो आप हमारे इंस्टाग्राम आईडी यदुवंशी टू फोर फाइव सिक्स पे कंटेक्ट कर सकते हैं। मैं वहां पे आपकी पूरी हेल्प करूंगा। आप वहां पे अपना बस डिटेल सेंड कर देना, मैं आपकी पूरी हेल्प कर दूंगा वेरीफाई कराने के लिए। और गाइस पहले आप सब यहाँ पे देखिए जितने भी छात्रों का स्टेटस वेरीफाई हो रहा है तुरंत से आके यहाँ पे चेक कर ले एक बार से, ताकि उनको पता चल पाए। यहाँ पे देख पाएंगे ना, आपको सर्च कर लेना है बेस्ट रोजगार डॉट कॉम, आपको सर्च कर लेना है बेस्ट रोजगार डॉट कॉम। सर्च करने के बाद यहाँ पे आपको डेस्कटॉप मोड में ऑन कर लेना है। यहाँ से आकर अपना आप स्टेटस चेक कर लो, अगर आपका वेरीफाई हो रहा है तो फाइनली डेफिनेटली गाइस मैं आपको बता दूँ ना कि जितने भी छात्रों का आईसीएसई बोर्ड का इशू था उनका भी वेरीफाई हो रहा है, प्रमोट वालों का भी वेरीफाई हो रहा है, मतलब ऑल स्टेट्स ऑल स्टेट्स का वेरीफाई हो रहा है। बट उन छात्रों का हो रहा है जिन छात्रों ने इसके लिए अप्लाई किया है डीडब्ल्यू ऑफिस जाकर या फिर अपने कॉलेज में दस्तावेज देकर, तो उनका ही वेरीफाई हो रहा है। तो गाइस यहाँ पे पहले आप सब आकर अपना स्टेटस चेक कर लो, UP scholarship 21-22 के यहाँ पे क्लिक करके अपना आप स्टेटस चेक कर लो। अगर आप नहीं जान रहे हैं आप तो स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप आके तुरंत
अगर कोई क्वेश्चन हो, डाउट हो या फिर कोई कंसेप्ट समझ में ना आए, बोर्ड्स हो या फिर जेईई नीट, पढ़ाई में किसी भी प्रकार का डाउट आ रही है तो उन सभी का सोल्यूशन है फिलो ऐप। अपने डाउट्स को किसी भी टाइम क्लियर करें इन थ्री इजी स्टेप्स। सबसे पहले प्ले स्टोर या फिर ऐप स्टोर से इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें, फिर अपने फोन नंबर से इसे इजीली साइन अप कर लें, अपने क्वेश्चन का पिक्चर लें या फिर उसे टाइप करके सबमिट करें। उसके बाद फिलो आपको 60 सेकंड के अंदर इंडिया के टॉप एजुकेटर्स के साथ लाइव कॉल पे कनेक्ट कर देगा।
आपके क्वेश्चन में आप कहना चाहते हैं कि बल्ब की पावर कितनी है अगर बल्ब जो है वो 220 वोल्टेज पर ऑपरेट हो रहा है, राइट। इस बैटरी का जो वोल्टेज है वो आपको गिवन है 220। तो ये आपको सिंपल रिलेशन हो गया यहाँ पर। अब अगर कोई आपको और डाउट है तो आप बताइए।
No sir, thank तो यह बहुत ही सिंपल है, कोई भी डाउट हो तो सीधे ही कनेक्ट हो जाओ फिलो।
thank you.
तुरंत चेक कर लो। अगर आपका अभी तक वेरीफाई नहीं हुआ है तो आप हमारे इंस्टाग्राम आईडी यदुवंशी टू फोर फाइव सिक्स पे कंटेक्ट कर सकते हैं। एंड चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन प्रेस कर लेना। मैं आपको UP scholarship का लाभ लेने में पूरी हेल्प करने वाला हूं। तो गाइस इसके लिए आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। बाय बाय, टेक केयर, फिर से मिलते हैं। बाय बाय।